आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello guys, so let us solve the given problem. क्या दिया है? Thefigureherefivepaths are draw किए गए हैं पीवी डायग्राम में। हमें बताना है कि कौन सा ऐसा पाथ है जिसके लिए इंटरनल एनर्जी सबसे ज़्यादा होगी, फिर सबसे कम, मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमें इनको सेट करना है। तो गाइस, अगर पार्टिकुलर क्वेश्चन में हम बात करते हैं, कभी भी हमें आइडियल गैस की बात करें, अगर थर्मोडायनेमिक्स से हमें जो गैस डील करनी पड़ती है that is the generally ideal gas. तो कंसेप्ट क्या है गैस कि अगर हम आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी की बात करते हैं तो आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी को अगर हम डेल्टा यू से रिप्रेजेंट करें तो आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी का जो एक्सप्रेशन आता है that is the N C V D T. और गाइज यहाँ से जो आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी होती है वो गाइज हमें यहाँ ध्यान देने वाली बात है ओनली एंड ओनली टेम्परेचर का फंक्शन होती है। इसका मतलब आइडियल गैस की जो इंटरनल एनर्जी डेल्टा यू है that will only depend upon the temperature. अगर टेम्परेचर चेंज होगा तो इंटरनल एनर्जी चेंज होगी, टेम्परेचर नहीं चेंज होगा तो इंटरनल एनर्जी चेंज नहीं होगी। इसका मतलब टेम्परेचर इंक्रीज तो इंटरनल एनर्जी इंक्रीज होगी। इट मीन्स इंटरनल एनर्जी को मेजर करने का तरीका है टेम्परेचर मेजर कर लें। अब जैसा कि हमें जो पीवी डायग्राम देखा है, यहाँ पे हमें जो कर्व दिए गए हैं T one, T two and T three. तो गाइज यहाँ पे जो टी वन, टी टू और टी थ्री दिए गए हैं ये आइसोथर्म्स हैं। इट मीन्स आइसोथर्म का मतलब इस कर्व के अलोंग हर एक पॉइंट पे टेम्परेचर क्या होने वाला है, टी थ्री होने वाला है। That is the T three, T three किसी भी पॉइंट पे अगर हम टेम्परेचर देखेंगे टी थ्री, इसी तरीके से सेकंड वन में टी टू और लास्ट वन में क्या होने वाला है गाइज, टी वन होने वाला है। तो हम देख पा रहे हैं कि अगर हम प्रोसेस वन से टू की बात करते हैं, जो वन दिखाया गया है प्रोसेस वन, तो प्रोसेस वन टेम्परेचर टी वन से इसको टी वन बोल सकते हैं, टी टू तक चेंज हो रहा है। तो अगर हम प्रोसेस वन की बात करते हैं, अगर प्रोसेस वन हम हर एक प्रोसेस के लिए देखेंगे, प्रोसेस वन में क्या हो रहा है गाइज, प्रोसेस वन में जो टेम्परेचर का चेंज हो रहा है that is the delta T, that is T two minus T one. और अगर हम बात करते हैं इसी तरीके से अगर हम प्रोसेस टू की बात करते हैं तो यहाँ में भी टेम्परेचर का जो चेंज हो रहा है that is also T two minus T one. Process three की बात करते हैं तो यहाँ पे टेम्परेचर का चेंज क्या हो रहा है, प्रोसेस थ्री में देखते हैं गाइज, डेट इज आल्सो, यहाँ पे ये टच नहीं किया, ये डायग्राम इस एरिया से बाहर है, that is also given as T two minus T one. और गाइज अगर हम बात करते हैं process four, just similar to previous one, T two minus T one.
लेकिन गाइस जब हम प्रोसेस फाइव की बात करते हैं तो ये टी वन वाली लाइन से स्टार्ट होकर टी थ्री वाली लाइन तक जा रहा है। इसका मतलब अगर हम प्रोसेस फाइव में देखेंगे तो प्रोसेस फाइव में जो टेम्परेचर का चेंज हो रहा है that is the T three minus T one. और T three minus T one क्या होगा गाइस, जो T three minus T one का जो डिफरेंस आएगा वो ज़्यादा आएगा compare to all previous one. इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि जो हमारा प्रोसेस फाइव है या जो हमारी डॉट लाइन फाइव दिखाई गई है that has more temperature difference, it mean that है मोर इंटरनल एनर्जी। यहाँ से गाइस हम क्या बोल सकते हैं, कंक्लूजन हमें क्या मिल रहा है, बाकी हम चारों केस में देख रहे हैं टेम्परेचर का डिफरेंस सब में सेम आ रहा है, मतलब सबकी इंटरनल एनर्जी सेम आएगी। तो हम बोल सकते हैं change in internal energy for the five is greater than remaining four process, that is the four delta three and delta U two and delta U one. Remaining की सबकी इक्वल है because of they are specified in same temperature limit, but last one अगर हम फाइव की बात करते हैं तो इसके लिए टेम्परेचर क्या होने वाला है गाइस, टी वन से टी थ्री तक चेंज होने वाला है, इसलिए इसकी इंटरनल एनर्जी भी सबसे ज़्यादा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।